फ्लैट मुबाइल कार दोस्तो आपने अपनी जिंदिगी में बहुत कार देखी होंगी क्या आपने कभी बॉनी कार देखी है? शायद नहीं दोस्तो ये है फ्लैट मुबाइल कार इस कार को वर्ल लोविष्ट कार का दरजा भी मिला हुआ है इस कार की हाइट सिर्फ 19 इंच ही है पर दोस्तो ये कार किसी आम कार की तरह नहीं है इस कार में 875 CC का इंजन के साथ जेट इंजन का भी इस्तमाल किया गया है जो इसकी रफतार को भड़ा देता है इस कार की टॉप स्पीड 160 किलोमेटर पर आवर है 2008 में इस कार का नाम Guinness Book में लिखा गया था दोस्तो 10 दिसंबर 2012 में फ्लैट मुबाइल कार को 15,000 डॉलर में बेचा गया था लॉंगेश लिमोजीन इसके नाम दुनिया की सबसे लंबी कार होने का वर्ल्ड रिकॉर्ड दर्ज है इस कार के अंदर सभी तरह की सुविदाएं मौजूद हैं ये कार इतनी ज़्यादा बड़ी है कि इसके उपर एक हेलिकॉप्टर भी लैंड किया जा सकता है अगर इस कार के इंटीरियर की बात करें तो आपको अंदर से ये कार देखने में ऐसी लगेगी जैसे कोई फाइफ स्टार होटल लिमूजीन कार को दे अमेरिकन ड्रीम के नाम से पूरी दुनिया में जाना जाता है अगर बात करें इस कार की लंबाई की तो ये लगबख सौफ फुट लंबी है इस पर ना सिर्फ हैलिपैट बना है हेलिकप्टर लैंड करने के लिए इस गाड़ी में 26 टायर लगा कर इतना मजबूत बनाया गया है कि ये हेलिकप्टर का वजन जहल सके कार में पीछे की और एक स्विविंग पूल बना हुआ है इसके अलावा इसमें बैड रूम और एक लगजरी बार भी बना हुआ है इस कार को अमेरिका के मशूर डिजाइनर जै ओबर्ग ने बनाया था रिनी स्पीड इसकूबा कार दोस्तो ये कार दिखने में तो आमकार की तरह लगती है लेकिन ये कार पानी के अंदर चल सकती है दोस्तो इस कार को देखने के बाद आपको जेमस्वांट की कार याद आ जाएगी असल में ये कार जेमस्वांट की कार को देखने के बाद ही बनाई गई है दोस्तो ये एक बिजली से चलने वाली कार है जिसे चार्ज करना पड़ता है इस कार की स्पीड 120 किलोमेटर पर आवर है और पानी के अंदर इसकी स्पीड 6 किलोमेटर पर आवर है इस कार में तीन इलेक्ट्रिक मोटर लगी हुई है जिसमें से एक रोड पे चलने के लिए और बाकी दो पानी में चलने के लिए इसके अलावा इसमें दो वाटर जेट भी लगे हुए है दोस्ते इस कार को देखने के बाद हर कोई इसे खरीदना चाता है लेकिन इस कार की कीमत जादा होने की वज़े से एक आम इंसान इसे खरीदने का सिर्फ सपना ही देख सकता है इस कार की कीमत 1.5 मिलियन डॉलर है यानि की 11 करोड रुपे पील पी 50 क्या आप किसी खिलोनी जैसी दिखने वाली कार में बैठ सकते हैं आपको ये सुनकर थोड़ी हरानी हो रही होगी कि एक खिलोने जैसी दिखने वाली कार में कोई कैसे बैठ सकता है लेकिन ये मुश्किल नहीं है क्रिल कैरल ने दुनिया की सबसे पहली छोटी कार का निर्मान किया है इस कार को दुनिया की सबसे छोटी कार मना जाता है और इसका नाम है पील P50 इस kâr की लंबाई सिर्फ चौणाई सिर्फ 41 इंज है real P50 में सिर्फ एक हेड लाइट और एक ही दरवाजा है Real P50 कार को पहली बार 1962 में बनाये गया था इस नन्नी सी कार में एक एलेक्ट्रिक विंड-स्क्रिन वाइपर wind screen washer और car की seat को leather से बनाया गया है इस car का वजन 56 kg है आप चाहें तो इस car को उठा भी सकते हो इस car में दो engine options है पैट्रोल और electric car के petrol variant की speed लगबग 45 km पर आवर है और electric variant की speed लगबग 50 km पर आवर है ये car एक लेटर fuel में लगबग 50 km तद चल सकती है ये car छोटी है पर इसकी कीमत नहीं इस car को अपना बनाने के लिए आपको लगबग 14 लाख रुपे खर्च करने पड़ेंगे पैंथर car क्या आपने कोई ऐसी car देखी है जो पानी पर भी उतनी ही असानी से दोड़ती है जितनी जमीन पर इस अनुकी car को वाटर कार नाम की कमपनी ने बनाया है ये car पानी पर इतनी तेज चलती है कि आप कलपना नहीं कर सकते पानी पर इस car की speed लगबग 70 km पर आवर है जमीन पर भी वाटर कार पैंथर की speed कुछ कम नहीं है आप इसे रोड पर 90 km पर आवर तक की speed पर से चला सकते हो पैंथर कार में चार लोग बड़े अराम से बैठ सकते हैं कार की seat बड़ी कमाल की हैं और इस कार की seat को stainless steel से बनाया गया है पानी में ये कार कितनी भी उचले कूदे आप अराम से बैठे रहेंगे water car panther में काफी ताकतवर engine लगाया गया है कार को आप पानी में रोकेंगे तो ये डूबे गी नहीं इसके चारो टायर में ताकतवर brakes लगाये गये हैं इस गाड़ी को खरीदने के लिए आपके पास बहुत सारे पैसे होनी चाहिए पानी पर चलने वाली इस कार को खरीदने के लिए आपको कम से कम 80 लाख रुपे खर्च करने पड़ेंगे तो दोस्तो आप इन में से कौन सी कार को चलाना चाहते हो कमेंट करके जरूर बताएं अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूलें और ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो और घंटे को भी दबा दो मिलते हैं नेक्स वीडियो में एक इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ अपना कीमजी समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद